आज है 11 जून और आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर लेकर आया हूँ। आज का PDF नीचे डिस्क्रिप्शन से और हमारे टेलीग्राम से आप डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और लास्ट में दो क्विज करूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किस देश का सर्वोच्च सम्मान निशान इज्जुद्दीन से सम्मानित किया गया है? तो मालदीव का सर्वोच्च सम्मान निशान इज्जुद्दीन से सम्मानित किया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मालदीव के दो दिवसीय दौरे पर थे। ठीक है, इसी के साथ मालदीव में भारत के सहयोग से एक क्रिकेट स्टेडियम भी स्थापित किया जाएगा। इतनी चीज़ों को आप ध्यान में रखिए। अब जो एक्स्ट्रा चीज़ें बता रहा हूँ उसे ध्यान से सुनिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को हाल ही के दिनों में कुछ मशहूर पुरस्कार प्राप्त हुए हैं, जैसे कि संयुक्त अरब अमीरात ने अपना सर्वोच्च सम्मान जायद पदक से इन्हें सम्मानित किया था। ठीक है, सऊदी अरब ने the king Abdul Aziz सास सम्मान से सम्मानित किया था। रूस ने अप्रैल में order of Saint Andrew the Apostle सम्मान से सम्मानित किया था। साउथ कोरिया ने फरवरी 2019 में सियोल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया था। ठीक है, ये सारे पुरस्कार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को प्राप्त हुए हैं हाल ही के दिनों में। ठीक है, 2018 में इन्हें फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन के साथ चैंपियन ऑफ the earth से सम्मानित किया गया था यूनाइटेड नेशन द्वारा पर्यावरण के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए। मालदीव आंसर है, इसके बारे में जानिए। कैपिटल है माली, राष्ट्रपति हैं इब्राहिम मोहम्मद सोलिह, मुद्रा का नाम है रुफिया। हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री आर वी जानकी रमन का उनासी वर्ष की आयु में निधन हो गया? ये पुडुचेरी के पूर्व मुख्यमंत्री थे आर वी जानकी रमन। उन्नीस सौ छियानवे में ये सीएम बने थे पुडुचेरी के। पुडुचेरी भारत का केंद्र शासित प्रदेश है। ठीक है, और ये द्रविड़ मुन्नेत्र कड़गम पार्टी के नेता थे आर वी जानकी रमन। वे पुडुचेरी के नेल्ली थोप विधानसभा क्षेत्र से लगातार पांच बार विधानसभा सदस्य बने थे। ठीक है, आंसर है पुडुचेरी, इसके बारे में जानिए। गठन हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ चौवन को। क्षेत्रफल की दृष्टि से चौथे नंबर पे और जनसंख्या की दृष्टि से दूसरे नंबर पे है। साक्षरता दर है पचासी दशमलव आठ पाँच प्रतिशत, लिंगानुपात है एक हज़ार सैंतीस। कैपिटल है पांडिचेरी। मुख्यमंत्री हैं वी नारायण स्वामी। यहाँ के गवर्नर हैं किरण बेदी। लोकसभा सीट एक, राज्यसभा सीट एक, विधानसभा सीट तैंतीस और जिलों की संख्या चार है।
जम्मू कश्मीर बैंक के अंतरिम चेयरमैन कौन बने हैं? तो जम्मू कश्मीर बैंक के अंतरिम चेयरमैन बने हैं आर के चिब्बर। ठीक है, इससे पहले जम्मू कश्मीर बैंक के चेयरमैन थे परवेज अहमद, इन्हें पद से हटा दिया गया है। अब अंतरिम चेयरमैन बने हैं आर के चिब्बर। जम्मू कश्मीर बैंक की स्थापना हुई थी 1938 में, हेडक्वार्टर श्रीनगर में है। फार्मूला वन कनाडाई ग्रैंड प्रिक्स 2019 किसने जीता है? लुइस हैमिल्टन ने जीता है कनाडाई ग्रैंड प्रिक्स 2019 का खिताब। इस तरह से कनाडाई ग्रैंड प्रिक्स इन्होंने सातवीं बार जीता है। ठीक है, तो सात बार के विजेता बन गए हैं लुइस हैमिल्टन। किस देश के हैं? यूनाइटेड किंगडम के हैं और मर्सिडीज कार के ड्राइवर हैं। आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार वित्त वर्ष 2018-19 में पाकिस्तान की आर्थिक वृद्धि दर कितनी रही? तो वित्त वर्ष 2018-19 में पाकिस्तान की आर्थिक वृद्धि दर रही 3.3%, जो पूर्वानुमान लगाया गया था उससे काफ़ी कम है। ठीक है, पूर्वानुमान लगाया गया था कि 6.3% रहेगी, लेकिन 3.3% ही रही आर्थिक वृद्धि दर पाकिस्तान की। पाकिस्तान का बात चला है, इसके बारे में जान लीजिए। पाकिस्तान और भारत के बीच में जो सीमा रेखा है उसका नाम है रेड क्लिफ रेखा। पाकिस्तान की कैपिटल इस्लामाबाद, राष्ट्रपति हैं आरिफ अलवी, प्रधानमंत्री हैं इमरान खान, मुद्रा का नाम है पाकिस्तानी रुपया। पुरुष एकल वर्ग में ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता फ्रेंच ओपन 2019 का खिताब किसने जीता है? राफेल नडाल ने जीता है। राफेल नडाल ने डोमिनिक थिएम को हराकर यह खिताब अपने नाम किया है। इस तरह से 12 बार फ्रेंच ओपन का खिताब जीतने वाले विश्व के प्रथम खिलाड़ी बन गए हैं राफेल नडाल। इस तरह से इनका यह 18वां ग्रैंड स्लैम टाइटल था। राफेल नडाल स्पेन के हैं और डोमिनिक थिएम ऑस्ट्रिया के हैं। ठीक है, तो इस वर्ष का यह दूसरा ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता था फ्रेंच ओपन। प्रथम ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता था ऑस्ट्रेलियन ओपन, जो कि जनवरी में आयोजित किया गया था। तो एक चीज़ और जान लीजिए, पुरुष एकल वर्ग में ऑस्ट्रेलियन ओपन 2019 का खिताब किसने जीता था? नोवाक जोकोविक ने। नोवाक जोकोविक विश्व में टेनिस रैंकिंग में पहले स्थान पर हैं, दूसरे स्थान पर हैं राफेल नडाल। अच्छा, महिला एकल वर्ग में ऑस्ट्रेलियन ओपन 2019 का खिताब किसने जीता था? नाओमी ओसाका ने। नाओमी ओसाका जापान की महिला टेनिस खिलाड़ी हैं। महिला एकल वर्ग में ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता फ्रेंच ओपन 2019 का खिताब किसने जीता है? ठीक है, तो अब हम बात करेंगे महिला वर्ग के बारे में। तो महिला एकल वर्ग का खिताब जीती हैं आशलेह बार्ती। आशलेह बार्ती ऑस्ट्रेलिया की हैं और इन्होंने मार्केटा वोंड्रोसोवा को हराकर यह खिताब अपने नाम किया है। मार्केटा वोंड्रोसोवा चेक गणराज्य की हैं और इस तरह से आशलेह बार्ती का यह प्रथम ग्रैंड स्लैम खिताब है।
कासिम जोमार्ट टोकायेव किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? ये कजाकिस्तान के राष्ट्रपति बने हैं और इस तरह से ये दूसरे राष्ट्रपति बने हैं कजाकिस्तान के। इसके पहले नूर सुल्तान नजरबायेव कजाकिस्तान के राष्ट्रपति थे और वो प्रथम राष्ट्रपति थे। अप्रैल 1990 से मार्च 2019 तक वे राष्ट्रपति थे। ठीक है, एक चीज़ और जानिए, जो प्रथम राष्ट्रपति थे नूर सुल्तान नजरबायेव, उन्हीं के नाम पर कजाकिस्तान की नई कैपिटल बनी है नूर सुल्तान। तो कजाकिस्तान की नई कैपिटल बनी है नूर सुल्तान। पहले कैपिटल थी अस्ताना। ठीक है, तो अस्ताना का नाम बदलकर अब नूर सुल्तान कर दिया गया है उनके सम्मान में। नूर सुल्तान नजरबायेव जो हैं वर्तमान में कजाकिस्तान के सुरक्षा परिषद के चेयरमैन हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे में चेयरमैन बने थे और अभी तक वही चेयरमैन हैं कजाकिस्तान के सुरक्षा परिषद के। कजाकिस्तान की कैपिटल नूर सुल्तान। प्राइम मिनिस्टर हैं अस्कर मामिन। मुद्रा का नाम है टेंगे। 11 जून को जल संसाधन एवं पेयजल के मुद्दे पर विभिन्न राज्यों के जल संसाधन मंत्रियों का बैठक का आयोजन कहाँ किया जाएगा? इसका आयोजन किया जाएगा नई दिल्ली में। आज ही इसका आयोजन किया जाएगा। ठीक है, और इस बैठक की अध्यक्षता कौन करेंगे? वर्तमान में जल शक्ति मंत्री हैं गजेंद्र सिंह शेखावत। तो गजेंद्र सिंह शेखावत इस बैठक की अध्यक्षता करेंगे। उत्तर है नई दिल्ली। भारत का केंद्र शासित प्रदेश है और दो राज्यों से इसकी सीमा टच करती है, हरियाणा और उत्तर प्रदेश। मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल, गवर्नर हैं अनिल बैजल। क्षेत्रफल की दृष्टि से दूसरे नंबर पर, जनसंख्या की दृष्टि से पहले नंबर पर है केंद्र शासित प्रदेशों में। साक्षरता दर है छियासी दशमलव दो एक प्रतिशत, लिंगानुपात है आठ सौ अड़सठ। मुख्य न्यायाधीश हैं D N Patel. Lok Sabha seat सात, राज्यसभा सीट तीन, विधानसभा सीट सत्तर और जिलों की संख्या ग्यारह है। पद्म भूषण से सम्मानित गिरीश कर्नाड का 10 जून को इक्यासी वर्ष की आयु में निधन हो गया। उनका संबंध किस क्षेत्र से था? फिल्म एवं थिएटर। ठीक है, बहुत ही प्रसिद्ध अभिनेता थे, साथ साथ में फिल्म निर्देशक भी थे गिरीश कर्नाड। इनका हाल ही में इक्यासी वर्ष की आयु में निधन हो गया। एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, ये अभिनेता और फिल्म निर्देशक तो थे ही, साथ साथ में ये कन्नड़ लेखक भी थे। ठीक है, और इनकी प्रसिद्ध कन्नड़ कृति है, मैं नीचे लिखा हूँ, एक बार पढ़ लीजिए। ययाति 1961 में प्रकाशित हुई थी, तुगलक 1964 में आई थी, हयावदाना 1972 में आई थी, अंजुम मलीगे 1977 में, नागा मंडला 1988 में, ताले दंदा ये 1990 में आई थी। इनकी ये प्रसिद्ध कन्नड़ कृति है, ध्यान में रखना है आपको। इनको बहुत सारे प्रसिद्ध पुरस्कार भी प्राप्त हुए हैं गिरीश कर्नाड को। कौन सा पुरस्कार इन्हें कब मिला था वो बता रहा हूँ, ध्यान से नोट कर लीजिएगा।
उन्नीस सौ चौरानवे में इन्हें साहित्य अकादमी अवार्ड दिया गया था कन्नड़ भाषा के लिए। कर्नाटक साहित्य अकादमी अवार्ड दिया गया था उन्नीस सौ तिरानवे में। ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया था उन्नीस सौ अंठानवे में। इन्हें कालिदास सम्मान दिया गया था उन्नीस सौ अंठानवे में ही। संगीत नाटक अकादमी अवार्ड दिया गया था उन्नीस सौ बहत्तर में। पद्मश्री पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ चौहत्तर में और पद्म भूषण अवार्ड दिया गया था उन्नीस सौ बानवे में। हाल ही में निम्न में से किस पार्टी को निर्वाचन आयोग ने राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया है? नेशनल पीपुल्स पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया है और इस तरह से ये आठवीं पार्टी बन गई है जिसे राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिला है। इसके पहले सात पार्टियां थी भारत में जिसे राष्ट्रीय दर्जा प्राप्त था। वो कौन-कौन सी पार्टियां थी बता रहा हूं, ध्यान से सुन लीजिए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी, भारतीय जनता पार्टी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, एक है भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी, बहुजन समाज पार्टी और all India Trinamool Congress party. तो ये भारत की पहले सात पार्टियां थी जिन्हें राष्ट्रीय दर्जा प्राप्त था। अब नेशनल पीपुल्स पार्टी आठवीं पार्टी ऐसी बन गई है जिसे राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिला है। एक चीज़ और ध्यान में रखिएगा, भारत के इतिहास में पूर्वोत्तर राज्य की ये पहली पार्टी ऐसी बन गई है जिसे राष्ट्रीय दर्जा मिला है। वर्तमान में इस पार्टी के अध्यक्ष कौन है, यानी नेशनल पीपुल्स पार्टी के अध्यक्ष कौन है? वो हैं कॉनराड संगमा। वर्तमान में मेघालय के मुख्यमंत्री हैं कॉनराड संगमा। इस पार्टी की स्थापना कब हुई थी? दो हज़ार तेरह में। और इसकी स्थापना किसने की थी? पी ए संगमा ने, जो कि मेघालय के सीएम कॉनराड संगमा के पिता हैं। बात चला है निर्वाचन आयोग का, तो ये भी जान लीजिए कि वर्तमान में भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है। तो वर्तमान में भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं सुनील अरोड़ा। दो चुनाव आयुक्त भी हैं, कौन-कौन है? अशोक लवासा और सुशील चंद्र। निम्न में से किस भारतीय दिग्गज क्रिकेटर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? युवराज सिंह ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है, तीनों फॉर्मेट से, टेस्ट, ओडीआई और टी ट्वेंटी। इन तीनों फॉर्मेट में इन्होंने कितने मैच खेले हैं, कितने रन बनाए हैं, एक नज़र हम उस पर डालते हैं। Total one day international match खेले हैं इन्होंने तीन सौ चार और रन बनाए हैं आठ हज़ार सात सौ एक रन, शतक चौदह है और अर्धशतक बावन। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच खेले हैं अंठावन, रन बनाए हैं ग्यारह सौ सतहत्तर, शतक एक भी नहीं, अर्धशतक आठ।
टेस्ट मैच खेले हैं 40, रन बनाए हैं 1900, शतक 3 और अर्धशतक 11। एक चीज़ और जानिए, 2007 में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था, उसी वर्ल्ड कप में इन्होंने इंग्लैंड के ब्रॉड के खिलाफ 6 गेंद पर 6 छक्के लगाए थे। उसके लिए युवराज सिंह काफ़ी प्रसिद्ध भी हैं और उसी मैच में इन्होंने 12 बॉल पे अर्धशतक लगाया था, जो कि अभी भी रिकॉर्ड बरकरार है। यह रिकॉर्ड अभी तक किसी ने भी नहीं तोड़ा है। 2011 में जो वर्ल्ड कप हुआ था, आईसीसी वर्ल्ड कप, उसमें भारत विजेता बना था। उसी वर्ल्ड कप में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट चुने गए थे युवराज सिंह। क्योंकि ये भारत के बहुत ही प्रसिद्ध क्रिकेटर हैं तो इनसे संबंधित जो भी महत्वपूर्ण आंकड़े हैं वो जानना आपके लिए ज़रूरी है। कहीं से भी एग्जाम्स में घुमा फिरा के पूछ सकता है। टेस्ट में इन्होंने पदार्पण कब किया था? 2003 में न्यूजीलैंड के खिलाफ। लास्ट मैच इन्होंने, लास्ट टेस्ट मैच इन्होंने 2012 में खेला था इंग्लैंड के खिलाफ। ओडीआई में पदार्पण इन्होंने किया था 2000 ईस्वी में केन्या के खिलाफ और 2017 में ये लास्ट ओडीआई मैच खेले थे वेस्ट इंडीज के खिलाफ। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में इन्होंने पदार्पण किया था 2007 में ही स्कॉटलैंड के खिलाफ। Last T twenty international match खेले 2017 में इंग्लैंड के खिलाफ। ठीक है, इन्हें यूवी के नाम से भी जाना जाता था, सिक्सर किंग के नाम से भी ये मशहूर थे, महाराज ऑफ इंडियन क्रिकेट भी इन्हें कहा जाता था। ठीक है, क्योंकि ये ऑलराउंडर थे तो ये बॉलिंग भी किए थे। बॉलिंग का रिकॉर्ड भी जान लीजिए। इन्होंने टेस्ट में कुल विकेट लिए थे 9, ओडीआई में 111 और टी ट्वेंटी में 28। किस भारतीय इतिहासकार को अमेरिकन फिलोसॉफिकल सोसाइटी का अंतर्राष्ट्रीय सदस्य चुना गया है? रोमिला थापर को चुना गया है। प्राचीन भारतीय इतिहासकार हैं, बहुत ही प्रसिद्ध हैं रोमिला थापर। इन्हें अमेरिकन फिलोसॉफिकल सोसाइटी का अंतर्राष्ट्रीय सदस्य चुना गया है। वर्तमान में Romila Thapar Cornell University America, Pennsylvania University America तथा पेरिस में कॉलेज डी फ्रांस में विजिटिंग प्रोफेसर हैं। ठीक है, तो ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए लास्ट वीडियो का आंसर बता देता हूँ। पहला क्वेश्चन था, हाल ही में दिनयार कॉन्ट्रैक्टर का उनासी वर्ष की आयु में निधन हो गया, वे किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे? फिल्म एवं थिएटर। सभी लोगों ने इस क्वेश्चन का आंसर सही दिया था। दूसरा क्वेश्चन था, बर्फ को पिघलने से रोकने के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है? इसका सही उत्तर था ऑप्शन बी, जिलेटिन मिलाया जाता है। 50% लोगों ने सही आंसर दिया था और 50% लोगों ने इसका आंसर गलत दिया था। अब चलिए आज का क्विज करता हूं, जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। पहला क्वेश्चन है, 2018-19 के लिए भारत में कुल खाद्यान्न उत्पादन कितना रहा? दूसरा क्वेश्चन है, सिरके में कौन सा अम्ल पाया जाता है? दोनों का आंसर नीचे कमेंट में लिख दीजिए और जो लोग पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि डेली करंट अफेयर के वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहेगा।